Good morning class. How are you all? I know you all are enjoying with your families. Kids, previous class में मैम ने आपको letter D इंट्रोड्यूस किया था और मैम ने आपको बताया था letter डी की साउंड ड होती है। डी ड डी ड। और हमने ड से रिलेटेड कुछ पिक्चर्स भी देखी थी, जैसे ड डॉल्फिन, ड डॉग, ड ड्रम, ड डियर। किड्स, आज की क्लास में हम letter डी की रिकैप्चुलेशन करने वाले हैं। तो आइए letter डी से रिलेटेड कुछ और पिक्चर्स को रीड करते हैं और साथ में हम letter डी की एक वर्कशीट भी करते हैं। ये देखिए किड्स, यहाँ मैम के पास एक पिक्चर बुक है जिसमें letter डी से रिलेटेड बहुत सी वोकैबुलरी है। आइए हम सब मिलकर इसे रीड करते हैं। ये देखेंगे, ये क्या है? डी। क्या है ये? Letter D. ये है कैपिटल डी, ये है स्मॉल डी। ये है कैपिटल डी, ये है स्मॉल डी। और डी की साउंड क्या होती है? ड। डी ड डी ड। ड डॉल, ड डॉल, ड डक, ड डक, ड ड्रम, ड ड्रम, ड डॉग, ड डॉग। देखा किड्स, जब हम सब इन सभी वर्ड्स को प्रोनाउंस कर रहे हैं तो इसमें हमें फर्स्ट साउंड ड की सुनाई दे रही है। कौन सी सुनाई दे रही है? ड की। ड ड ड। आइए एक बार फिर से इसे रिपीट करते हैं। ड डॉल, ड डक, ड ड्रम, ड डॉग। आइए अब हम कुछ letter डी से रिलेटेड और वोकैबुलरी देखते हैं। ये है ड डोंकी। क्या है ये? ड डोंकी। इसमें भी फर्स्ट साउंड ड की है। ड donkey. Next picture is donuts. क्या है ये? डोनट्स। और डोनट्स में भी फर्स्ट साउंड ड है। ड डोनट्स। डोनट्स क्या होते हैं किड्स? ये एक खाने की चीज होती है और ये टेस्ट में मीठी मीठी होती है, यमी यमी होती है। और इसमें भी फर्स्ट साउंड क्या है? ड। ड डोनट्स, ड डोनट्स।
Next picture is D dice. क्या है ये? ड डाइस। ये एक खेलने की चीज है, इससे हम बहुत सी गेम्स खेलते हैं और इसके ऊपर नंबर्स लिखे होते हैं और इसको हम डाइस बोलते हैं। और डाइस में भी फर्स्ट साउंड क्या है? ड की। ड डाइस, ड dice. Okay, next picture is door. क्या है ये? डोर। और डोर में भी आपको फर्स्ट साउंड कौन सी सुनाई दे रही है? ड की। ड डोर, ड डोर। तो किड्स, आज हमने letter D से रिलेटेड बहुत सी वोकैबुलरी रीड की। आइए अब हम letter D से रिलेटेड अपनी एक वर्कशीट करते हैं। ये देखिए किड्स, यहाँ हमारे पास letter D की वर्कशीट है। सबसे पहले हम इसे रीड करते हैं। कैपिटल डी, स्मॉल डी, ड डॉल, ड डॉल, ड डॉग, ड डॉग। अब हम फिंगर की हेल्प से letter D को ट्रेस करते हैं। स्ट्रेट लाइन, then top पर जाकर कर्व, ये बन गया कैपिटल डी। अब स्मॉल डी बनाएंगे, स्ट्रेट लाइन, then centre में जाकर कर्व, ये बन गया स्मॉल डी। किड्स, ट्रेसिंग के बाद हम इसमें कलरिंग करेंगे। हम कैपिटल डी और स्मॉल डी में थंब प्रिंटिंग करेंगे और डॉल और डॉग में हम क्रियॉन्स की हेल्प से कलर करेंगे। तो आइए सबसे पहले थंब प्रिंटिंग स्टार्ट करते हैं। ये मैम ने टू वाटर कलर्स ले लिए हैं। आप भी अपने फेवरेट कोई भी टू वाटर कलर्स लेंगे। अब हम अपने थंब पर ये कलर लगाएंगे और इसका इम्प्रेशन कैपिटल डी में लगाएंगे। मैम सबसे पहले ग्रीन कलर लगा रही हैं। अब हम कैपिटल डी में थंब प्रिंट करेंगे इस तरह से। ये देख रहे हैं किड्स, ये हमने कैपिटल डी में थंब प्रिंट लगा दिया है। अब हम रेड कलर लेंगे और स्मॉल डी में थंब प्रिंट लगाएंगे। हमें डायरेक्शंस को फॉलो करना है और पहले स्ट्रेट लाइन और बाद में कर्व में हमें थंब प्रिंट लगाना है। ये देखिए, ये बन गया कैपिटल डी, ये बन गया स्मॉल डी।
यहाँ मैम ने अब क्रियॉन्स कलर लिए हैं। आप अपना कोई भी फेवरेट कलर डॉल में कर सकते हैं। ये मैम ने पिंक कलर लिया है और अब मैम डॉल की ड्रेस में कलरिंग कर रही हैं। ये मैम ने पिंक कलर कर लिया है। अब मैम स्किन कलर लेंगी और इसके फेस में और हैंड में करेंगी। ये देखिए फेस कलर मैम ने कर लिया है। अब मैम ने ब्राउन कलर लिया है। इससे हम डॉल के हेयर कर बनाएँगे। ये देखिए, ये मैम डॉल के हेयर में ब्राउन कलर कर रही हैं। ये देखिए, हेयर में मैम ने ब्राउन कलर कर दिया। अब हम इसके शूज़ में भी ब्राउन कलर करते हैं। ये देखिए, ये हो गया ब्राउन कलर। डन, हमारी डॉल में कलर डन है। अब हम डॉग में कलर करेंगे। डॉग ब्लैक, ब्राउन, वाइट और मस्टर्ड कलर का होता है, तो इनमें से आप कोई भी कलर कर सकते हैं। मैम ने यहाँ मस्टर्ड कलर लिया है। आइए अब हम डॉग में कलर करते हैं। स्लोली स्लोली हम डॉग में अच्छे से कलर करेंगे। ये देखिए किड्स, हमने डॉग में कलर कर लिया है। अब हम इसके टंग में और इस स्टेप में रेड कलर करेंगे। ये देखिए, ये मैम ने इसके टंग में कर दिया है और ये स्टेप में भी कर दिया है इसके। डन। और हमारी दोनों पिक्चर्स में कलर हो गया है। तो किड्स, आप सब भी इसी तरह से कलर करके इस एक्टिविटी की पिक्चर्स मैम के साथ ग्रुप में ज़रूर शेयर करेंगे और नेक्स्ट टाइम हम न्यू एक्टिविटी के साथ मिलेंगे। Till then, bye bye.